रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, शनि ज्योतिष शास्त्र के नज़रिए से एक अहम ग्रह हैं और ज्योतिष में शनि ग्रह को न्याय का देव माना गया है। शनि का राशि बदलना या वक्री होना सभी राशियों पर खासा असर डालता है। तो दोस्तों, बता दें कि आज रात भगवान शनि अपनी चाल बदलने जा रही हैं। जी हाँ, बता दें कि शनि ग्रह अब मार्गी से वक्री होने जा रही है। बताना चाहेंगे कि आज रात से शनि उल्टी चाल चलेंगे और शनि की यह उल्टी चाल सभी राशियों पर अच्छा या बुरा असर डाल सकती है। यह कुछ राशियों के लोगों को आर्थिक और स्वास्थ्य संकट देगी तो कुछ को लाभ भी करवाएगी। जान लेते हैं दोस्तों कि आपकी राशि पर शनि के वक्री होने का क्या असर देखने को मिलेगा। क्या ये असर शुभ होगा या फिर अशुभ? ये जानने के लिए हमारे इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि वालों की। बताना चाहेंगे कि मेष राशि के लोगों को आर्थिक लाभ होने की अब संभावना रहेगी। हालांकि आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं। वक्री शनि नए व्यापार में संकट भी ला सकती हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें वृषभ राशि की, तो बता दें कि आर्थिक स्तर पर वृषभ राशि के लोगों को इस दौरान मिले जुले परिणाम मिलेंगे। वहीं अगर आप लोग किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं तो उसमें आपको लाभ अवश्य ही प्राप्त होगा। इस राशि के लोगों को परिवार में बुजुर्गों की सेहत पर खास ध्यान देना होगा। बात करें अगर हम मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि के लोगों के लिए कार्य क्षेत्र में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इन्हें अपने जीवन साथी की सेहत पर भी ध्यान देना चाहिए। इस राशि के लोग अपनी वाणी पर संयम रखें, वरना मित्रों से विवाद हो सकता है। बात करें अगर हम कर्क राशि की, तो बता दें कि कर्क राशि के लोगों को साझेदारी को लेकर फ़ायदा हो सकता है। उनका अपने साझेदारों के साथ मन मुटाव ख़त्म होगा। हालांकि गैर कानूनी कामों से दूर रहने की सलाह आपको दी जाती है, वरना आप कानूनी पचड़े में फंस सकती हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें सिंह राशि की, तो सिंह राशि के लोग कहीं भी पैसा लगाते समय सावधानी बरतें।
वरना आपको नुकसान हो सकता है। इस दौरान धन की कमी भी आपको महसूस होगी और शत्रुओं का सामना भी करना पड़ सकता है। बात करें अगर हम कन्या राशि की तो कन्या राशि के लोगों को संतान संबंधी इस दौरान समस्या हो सकती है। इनकी आमदनी में भी कमी आ सकती है। वहीं विद्यार्थियों को अपने शिक्षकों का सम्मान करना चाहिए। बात करें अगर हम तुला राशि की तो इस राशि के लोगों की रुचि धर्म और अध्यात्म में बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में आप इस दौरान सावधानी रखें, क्योंकि इस दौरान वहाँ वाद विवाद बढ़ सकता है। पैसा कमाने के लिए कोशिशें आपको करनी होंगी। कोई भी फैसला लेने में आप सावधानी बरतें। बात करें अगर हम वृश्चिक राशि की तो इस दौरान वृश्चिक राशि के लोगों को किसी काम में जमा पूंजी खर्च करनी पड़ सकती है। इन लोगों को परिवार के बुजुर्गों की सेहत पर खास ध्यान देना चाहिए। बात करें अगर हम राशि धनु की तो बता दें कि इस राशि के लोगों को इस दौरान आजीविका के लिए घर से दूर जाना पड़ सकता है। वक्री शनि इन्हें सेहत को लेकर तनाव भी दे सकता है। बात करें अगर हम मकर राशि की तो मकर राशि के लोगों को सेहत संबंधी समस्या और तनाव इस दौरान हो सकता है। साथ ही अर्जित धन में कमी भी हो सकती है। इस वक्त कोई भी फैसला सोच समझ कर ही लेना आपके लिए सही होगा। दोस्तों बता दें कि बात करें अगर हम कुंभ राशि की तो कुंभ राशि के लोगों को इस दौरान निवेश करने का फैसला नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यह आपके लिए सही नहीं होगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपको अपनी सेहत के प्रति भी सावधान रहने की ज़रूरत है। किसी भी प्रकार की यात्रा से आपको इस दौरान बचने की सलाह दी जाती है। इस राशि के लोगों को अचानक धन प्राप्ति के भी योग बन रही हैं। बात करें अगर हम राशि मीन की तो मीन राशि के लोगों के वक्री शनि लाभकारी हैं। उन्हें इस दौरान समाज में मान सम्मान मिल सकता है। रुका हुआ पैसा भी वापस आपको मिल सकता है। यदि विदेश में कोई मित्र है तो उससे भी आपको लाभ अवश्य मिल जाएगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।